भारतिय जवान देश की जान शान भारतिय जवान हमारी आन बान और शान कारगिल युद्ध में हमारे वीर जवानों ने अपने प्रानू का सर्वोच्य बलिदान देकर देश की रख्षा की कारगिल के वीर जवानों की कहानिया हम आपको अपनी वेब सीरीज में रोज सुना रहे हैं लेकिन आज कहानी कारगिल की एक ऐसी योधा की जिसकी बहादूरी ने मिसाल खायम की जेहा कहानी कारगिल गर्ल की गुंजन सक्सेना भारतिय वायू सेना की वो महिला पाइलेट जिन्होंने अपनी वीर्ता से कई भारतिय जवानों की जान बचाई और जिनके शौर्य ने रचा इतिहास 1999 में कारगिल युद्ध के दौरान फ्लाइट ऑफिसर गुंजन सक्सेना ने युद्ध के मैदान पर बहादूरी का जो परिशे दिया है उसने उन्हें सबसे अलग महिला पाइलेट होने का दरजा दिया दरसल जिस वक्त कारगिल युद्ध चल रहा था जिस वक्त युद्ध के मैदान पर गोला बारूद बरस रहा था उस वक्त भारती वय्यू सेना की पाइलट गुंजन सक्सेना अपने चीता हेलिकॉप्टर से भारती सेना के गायल जवानों को रेस्क्यू कर रही थी ये rescue आसान नहीं था, चारो ओर से दुश्मन लगतार हमला कर रहा था, इसके साथ ही ऐसे दुर्गम पहार थे जिनके बीच उडान भरना खत्रों से भरा था लेकिन ये वो जजबा था, जुनून था जिसने फ्लाइट ओफिसर गुंजन सकसेना को अपने साथियों को युद्ध के मैदान में मदद करने की हिम्मत दुश्मन के खत्रे की परवाह किये बिना फ्लाइट ओफिसर गुंजन सकसेना ने जब अपने चीता हेलिकॉप्टर से उड़ान भरी, उस वक्त उन्होंने एक पल भी ये नहीं सोचा कि ये उड़ान उनके लिए कितनी खतरनाक साबित हो सकती है। शिद्द के साथ पूरा किया। कारगिल युद्ध में ओप्रेशन विजे के दौरान उनके अदमने साहस के लिए उन्हें शौरी चक्र से सम्मानित किया गया। ये वो सम्मान था जिसे पाने वाली वो पहली महिला पाइलेट बनी। गुंजन सक्सेना की साहस की वज़ा से उन्हें कारगिल गर्ल का नाम दिया गया। जिस नाम से वो आज जानी जाती है। गुंजन सक्सेना के कारगिल युद्ध के दौरान दिखाई गई बहादुरी ने फिल्म प्रोडिूसर्स को इस कदर प्रेरित किया कि फिल्म निर्माताओं ने उनकी जिन्दगी पर फिल्म बनाने का फैसला किया। और इस फिल्म को उनका ही नाम दिया गया कारगिल गर्ण। जिसे मेल लेड के रोल में जानवी कपूर गुंजन सक्सेना की भुमी का निभाती नजर आएंगी। आपको बता देगी कि फ्लाइट ऑफिसर गुंजन सक्सेना 1994 आई एफ ट्रेनी पाइलिट के पहले बैज की उन 25 महिलाओं में शामिल थी जिन्हें इस ट्रेनिंग के लिए चुना गया था। वो ऐसे परिवार से तालूख रहती हैं जिसमें उनके पिता और भाई भी भारतिय सेना में हैं।